सरगुजा और सूरजपुर जिलों में धान के अवैध भंडारण पर कार्रवाई तेज कर दी गई है। अंबिकापुर शहर में एक ही दिन में खाद्य और मंडी विभाग ने कार्रवाई करते हुए छह व्यापारियों के पास से 2200 बोरा धान जब्त किया है। समर्थन मूल्य पर धान खरीदी जारी रहने तक जब्त धान मुक्त नहीं किया जाएगा। सूरजपुर के केवरा में एक दुकान से 500 क्विंटल धान जब्त किया गया है। समर्थन मूल्य पर कोचियों, बिचौलियों का धान समितियों में खपाए जाने की आशंका को देखते हुए छापेमार कार्रवाई की जा रही है। खाद्य विभाग और मंडी विभाग की टीम ने शहर के व्यापारियों के गोदामों की जांच की तो गोदामों में अवैध धान भंडारित मिला। व्यापारियों ने धान का स्टॉक संधारित नहीं किया गया था। जांच के दौरान छह गोदामों से 2200 बोरा धान जब्त किया गया है। इसकी मात्रा लगभग 1000 क्विंटल है। जब्त धान का बाजार मूल्य साढ़े तेईस लाख रुपए आंकी गई है। इन गोदामों में मिला धान Bansal traders, Kharsia road 390 quintal, Mahamaya trading Shrigarh एक सौ बयासी quintal, JK trading Shrigarh एक सौ चौहत्तर quintal, Krishna trading Kharsia road अट्ठानबे quintal, Adarsh trading Shrigarh एक सौ अड़सठ क्विंटल, मुकेश ट्रेडिंग सेदम आठ क्विंटल।